नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है S T health study channel पर। आज मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी बताऊंगा। अगर हो जाए मुंह में छाले तो अमरूद के ताज़े पत्तों से करे दूर। जी हाँ, जिन लोगों को मुंह के छालों का अनुभव हुआ है वे इस स्थिति से होने वाली असुविधा और दर्द को जानते हैं। खाना लगभग असंभव हो जाता है और आप जो भी थोड़ा सा भी खाने की कोशिश करते हैं वह बहुत दर्दनाक तरीके से निगला जाता है। कब्ज और पेट की गर्मी के कारण अक्सर मुंह में छाले हो जाते हैं। छाले जीभ पर हो जाएं तो बहुत असहनीय हालत हो जाती है। आयुर्वेद में मुंह के छाले दूर करने के लिए कई घरेलू उपचार बताए गए हैं। आइए इसी बारे में जानते हैं। घरेलू उपचार सबसे अच्छे इसलिए होते हैं क्योंकि यह आसानी से आपको मिल जाते हैं। ये आपके घर के आसपास या अंदर ही होते हैं और इनका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। जी हाँ, एक कप पानी में एक चम्मच धनिया पाउडर मिलाकर उबालें। पानी ठंडा होने पर इससे दिन में तीन चार बार कुल्ला करें। सूखे पान के पत्ते का चूर्ण बनाकर इस चूर्ण को शहद में मिलाकर के दिन में तीन चार बार चाटना चाहिए, इससे लाभ होता है। शहद में मुलेठी का चूर्ण मिलाकर इसका लेप मुंह के छालों पर लगाएं और लार को मुंह से बाहर टपकने दें। इससे मुंह के छाले ठीक हो जाएंगे। छोटी हरड़ को बारीक पीसकर छालों पर लगाने से मुंह तथा जीभ के छालों से निश्चित रूप से छुटकारा मिल जाता है। दोस्तों, अब इसे दिन में दो से तीन बार लगाएं तो आपको लाभ नजर आने लगेगा। छालों में होने वाली जलन को कम करने के लिए ग्लिसरीन में हल्दी का पाउडर मिलाकर छालों पर लगाएं और 20-25 मिनट बाद कुल्ला कर लें। अमरूद के ताज़े पत्तों में कत्था लगाकर पान की तरह चबाने से भी मुंह के छाले जल्दी ही ठीक हो जाते हैं। दिन में तीन चार बार शुद्ध घी या मक्खन को मुंह के छालों में लगाना चाहिए, इससे राहत मिलती है। मिश्री को बारीक पीसकर उसमें थोड़ा सा कपूर मिलाकर छालों में लगाने से भी आराम मिलता है। नींबू के रस में शहद मिलाकर इसके कुल्ले करने से भी मुंह के छाले दूर हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, मुंह के छालों को दूर करने के लिए ये बेहद ही कारगर औषधियाँ हैं, जिनका प्रयोग करके आप अपने मुंह के छालों से राहत पा सकते हैं। मुंह के छालों के मामले में लौंग का तेल भी फायदेमंद हो सकता है। इसके लिए रुई का एक छोटा टुकड़ा लें और इस तेल को सीधे छालों पर लगाएं और तब तक इंतज़ार करें जब तक कि छाले तेल को सोख न लें। थोड़ी सी हल्दी पाउडर और थोड़ा पानी लें, इसे मिलाकर गाढ़ा पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को हर सुबह और शाम छालों पर लगाएं। इसे कुछ मिनट तक लगा रहने दें और फिर अच्छी तरह से धो लें। आपको तुरंत फर्क दिखना शुरू हो जाएगा।
जायफल का काढ़ा बनाकर इससे दिन में पाँच छः बार कुल्ला करें, इससे भी आपको छालों में आराम मिलेगा। तो दोस्तों, यह थे कुछ उपाय जो हमारे मुंह के छालों को ठीक करने में बहुत ही कारगर होते हैं। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, स्वस्थ रहो और मस्त रहो।